हर रिलीजन का जो हेवन की कंसेप्ट है वो उस बेस पर होता है कि जिन लोगों ने इसको इनोवेट किया है वहां उन लोगों के लिए कौन से कौन से चीजें रेयरली अवेलेबल होते थे वो सब स्वर्ग में मिलता है। ध्यान रखिए, ये बड़ा इंटरेस्टिंग चीज है। दुनिया में सारे रिलीजन में जो स्वर्ग है वो आपकी अनफुलफिल्ड डिजायर्स का एक इमेजिनेशन है। हमारे प्राचीन भारत में भूखमरी की, खाने की, पीने की प्रॉब्लम नहीं थी, पर हमें चाहिए, आपको जितना हो उससे ज्यादा चाहिए, अनलिमिटेड चाहिए। तो कल्प वृक्ष और कामधेनु अनलिमिटेड चीजों के बन गए। तो उसके नीचे खड़े होकर कुछ भी सोच लो, एवरीथिंग will be there. पुरुष प्रधान रिलीजन तो होते ही हैं, सारे पुरुष प्रधान है। तो उनका जो एक इटर्नल और यूनिवर्सल डिमांड है वो है लेडीज। किसी भी रिलीजन के स्वर्ग में स्वर्ग जो है वो मेल को, पुरुष को सामने रख करके डिजाइन किया गया है। उसमें स्त्रियों का कोई रोल नहीं है कि स्त्री जाकर वहां सुख भोगें, भाई स्त्रियों के लिए भी यहाँ पुरुष लोग बैठे हैं, ऐसा कुछ नहीं है, या स्त्री भोगेंगे नहीं। जो स्वर्ग में स्त्रियां अप्सराएं हैं वो पुरुषों के एंटरटेनमेंट के लिए, स्त्रियों के एंटरटेनमेंट के लिए वहां कोई अप्सर या कोई मेल एंजल या ऐसा कुछ नहीं है। क्योंकि जितने भी इस तरह के बुक्स लिखे गए हैं वो सब पुरुषों ने ही लिखा है, तो पुरुषों के सेटिस्फेक्शन ही इम्पोर्टेंट उनके लिए था। अगर कोई लेडी लिखती कुरान में, बाइबल में या पुराणों में, तो शायद उसमें थोड़ी जेंडर का वो चेंज हो जाता। हमारे यहाँ वो जो सेक्सुअल ओरिएंटेशन इतना भयंकर नहीं था, इसलिए हमने स्वर्ग में उस तरह की चीजें नहीं रखी। पर नाच गान के शौकीन थे हम। क्रिश्चियनिटी और इस्लाम में ये बैंड है, ध्यान रखिए। इसलिए हमारे यहाँ जो नाच गान, वहाँ अप्सराएं होती थी, अप्सराएं होती हैं, वही सुख सुविधा के सारे सामान हैं, थोड़े इनसे अलग टाइप का ये लगते हैं। इस्लाम और क्रिश्चियनिटी का जो स्वर्ग है, ऐसा लगता है जैसे कोई लोअर क्लास की डिमांड होता है, और जो पुअर क्लास की, जो इंडियन स्वर्ग का कॉन्सेप्ट है वो थोड़ा मिडिल क्लास की इमेजिनेशन है, है ना। जो चीजें जहां कम मिला तो वो वो चीजें हमने सब स्वर्ग के रूप में रख दिया।